सीरल ये है महबते में गुलाबो बनती है निदी के प्लान में प्रॉब्लम निदी शगुन के बच्चे के आगेंस अपनी प्लानिक कर रही है और उसको रिलाइज होता है कि गुलाबो उसके रास्ते का खाटा बन रही है सीरल ये है मौबते में निदी मनी के घर में मनी की सेक्रेटरी बनकर रह रही है एक्चली निदी ने अपने आपको मरा हुआ घोशिट कर दिया है और वो मनी को ब्लाक मेल करके उसके घर में उसकी सेक्रेटरी बनकर रह रही है Actually में निदी के evil intention है शगुन और उसके होने वाले बच्चे की तरफ वो शगुन के बच्चे को मारना चाहती है निदी ने तो उसके बच्चे को मारने की कोशिश भी की थी शगुन के पाय समय जहर मिला कर लेकिन इशिता ने सही समय पराकश शगुन को वो खाने से रोक लिया था और उसके बच्चे को बचा लिया था अब इशिता के साथ साथ निदी की life में गुलाबो वी एक नई परिशानी बनकर खड़ी हो गई है निदी को नहीं है पता कि गुलाबो को यह और नहीं बलकी रमन है और वो गुलाबो को इस घर से पर्मनेटली बाहर करना चाहती है जिसे वो अपना काम आसाली से पूरा कर सके निदी शगुन को मैनिपुलेट कर लेती है कि गुलाबो लालची है और लगता है कि वो चोरी भी कर सकती है निदी पूरी तरह से शगुन के कान भर देती है शगुन में निदी की बातों को सिरियस्ली ले लेती है और निदी एक सीन क्रियेट करती है जिसमें शगुन को गुलाबों पर डाउट होने लगता है प्राबों को शगुन के बिहेविर में चेंज लगता है और वो इस वजह से इशिता से हेल्प मागती है अब देखते हैं कि क्या एक बर फिर से इशिता निदी के इस प्लान को भी फेल कर पाएगी या नहीं वैले शोर से जुरी सारी अपडेट्स जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब अशिता है